Hello everyone and welcome back to my channel tips and tricks. So beautiful fair and bright skin हर किसी को अट्रैक्ट करती है। गोरा होने के लिए लड़कियां बहुत सारे मेकअप और ब्यूटी ट्रीटमेंट्स का सहारा लेती हैं, बट उसकी वजह से हमारी स्किन में आगे चल के बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, जिसकी वजह से हमारी स्किन बहुत डल हो जाती है। तो आज मैं बिना कोई साइड इफ़ेक्ट के एक ऐसी होम रेमेडी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपके सन टैन को रिड्यूस करके आपकी स्किन को बहुत ब्राइट बनाएगा, आपकी स्किन को कुछ हद तक गोरा करने में आपकी हेल्प करेगा। तो आइए जानते हैं इस मुलेठी और बेसन के Face pack को। तो ये रहे हमारे Face pack के सारे इंग्रेडिएंट्स। इसमें हमने लिया है मुलेठी। मुलेठी हमारी सर्दी को ठीक करने के साथ साथ हमारी स्किन की भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करती है। उसके बाद हमने लिया है इसमें बेसन, उसमें हमने लिया है रॉ मिल्क। यस, इसमें हमें यूज़ करना है रॉ मिल्क। उसके बाद लेमन, उसमें थोड़ा सा डालना है आपको रोज़ वाटर, और इसमें हमने लिया है हनी।
ये सारे इंग्रेडिएंट हमारी स्किन को फेयर करने में हमारी हेल्प करते हैं।
इस Face pack को बनाने के लिए हम इसमें लेंगे लगभग दो चम्मच बेसन। उसके बाद हम इसमें डालेंगे one tablespoon raw milk. Raw milk में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच मुलेठी पाउडर। उसके बाद हम इसमें यूज़ करेंगे लेमन। लेमन आपको वन टीस्पून लेना है। लेमन में ब्लीचिंग एजेंट्स होते हैं जो हमारी स्किन को लाइट करने में हमारी हेल्प करते हैं और उसे फेयर बनाते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे रोज़ वाटर। मैं ये डाबर का रोज़ वाटर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो घर का बना हुआ रोज़ वाटर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी वन टीस्पून हनी। हनी में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे हैं। तो अब मेरा ये मैजिकल स्किन को फेयर बनाने वाला बेसन और मुलेठी पाउडर से बना ये Face pack रेडी हो चुका है। आइए जानते हैं कि हमें इसे कैसे और कितनी देर तक अप्लाई करना है।
तो हमारी स्किन डार्क या लाइट हमारे जीन्स से बनती है, बट येस, बहुत सारी होम रेमेडीज़ को यूज़ करके हम अपनी स्किन को कुछ हद तक लाइट कर सकते हैं। तो इस Face pack में मैंने लिया है मुलेठी पाउडर। मुलेठी पाउडर बहुत ही अच्छा है हमारी स्किन के लिए। ये हमारी स्किन से सन टैन को हटाता है और हमारे मेलेनिन प्रोडक्शन को रोकता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन धीरे धीरे लाइट होने लगती है और वो अपनी स्किन टोन से कुछ हद तक गोरी भी हो जाती है। उसके बाद हमने इसमें लिया है बेसन। बेसन तो बहुत ही अच्छा है हमारी स्किन के लिए। इसमें बहुत सारे ऐसे तत्व होते हैं जो हमारी स्किन को अंदर से क्लीन करते हैं, डीप क्लीन करके हमारे स्किन टोन को लाइट बनाते हैं। उसके बाद हमने इसमें लिया है हनी। हनी हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है और अच्छे से क्लीन करता है। और क्लीन करने के बाद सबसे अच्छी बात है कि हमारी स्किन बिल्कुल भी ड्राई फील नहीं करती है। उसके बाद हमने इसमें लिया है लेमन। लेमन में बहुत सारे ब्लीचिंग एजेंट होते हैं जो हमारी स्किन को लाइट करने में हमारी मदद करते हैं। उसके बाद हमने इसमें लिया है रोज़ वाटर। रोज़ वाटर में बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट।
होता है जो स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, उसे बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग बनाता है, ब्राइट बनाता है और उसे बिल्कुल अंदर से क्लीन करता है, जिससे हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा डीप क्लीन हो जाती है। उसके बाद हमारे सन टैन को रिड्यूस करके ये फे, Face pack हमारी स्किन में बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्लो भरता है और हमारी बहुत अच्छी स्किन टोन को निखारने में हमारी हेल्प करता है। तो ये Face pack बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मैंने इसे बहुत टाइम तक यूज़ किया है। इसने मेरे सारे सन टैन को निकाल के मेरी स्किन को डीप क्लीन करके बहुत ज़्यादा ब्राइट बनाया है इसने। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ब्राइट और फेयर हो जाए तो आपको इस Face pack को लगभग पंद्रह मिनट तक अपनी स्किन पे छोड़ देना है। उसके बाद आप अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लें। तो अब मैंने अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद मेरी स्किन कुछ ऐसी लग रही है। तो मैं इस रेमेडी को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। मैं इस वीडियो को पहले ही पोस्ट कर देना चाहती थी, बट मैं इस रेमेडी को अपने फेस पर खुद अप्लाई करके देखना चाहती थी कि ये कैसा वर्क करता है, बट ये इट वर्क्स वंडर. तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी स्किन थोड़ी गोरी हो जाए, आपके सन टैन को रिड्यूस करके, ये आपकी स्किन को डीप क्लीन करके आपकी स्किन टोन को लाइट करता है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कैसा वर्क किया है आपकी स्किन पे। अगर आप सबको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। Thank you.